आदाब। Obstructive sleep apnea in children इसका लास्ट पार्ट पार्ट फाइव वीडियो ये। तो ये वीडियो में स्लीप एपनिया है सो बच्चों को ऑपरेशन नहीं सो भी ऑपरेशन कर तो क्या क्या ऑपरेशन करना करो भी ये वीडियो में मैं समझाता हूँ। तो पहले का चार वीडियो देखदाल को पांचवीं वीडियो देखे तो जरा सा इन्फॉर्मेशन ज़्यादा मिलेगा। अब स्लीप एपनिया बच्चों में है तो उसका कॉमनेस्ट रीजन क्या है तो एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी। एडिनोइड को तो नाक का पीछे ऐसे गोश्त बढ़ता सो भी, टॉन्सिल को तो मुंह के अंदर है सो टॉन्सिल्स बढ़ता सो भी, ये दो अच्छे कॉमनेस्ट कॉज। तो इससे ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन आपको और ऐसा एडिनोइड टॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी ऐसे बच्चों को स्लीप एपनिया है सो सर्जरी ऑपरेशन नहीं से वो बदलेगा भी नहीं। मैं आपको ये वीडियो में ये कॉमनेस्ट कॉज जानते जनरली स्लीप एपनिया ऐसे बच्चों को क्या क्या करना को मैं समझाता हूँ। देखो तो, तो ऐसा बच्चे स्लीप एपनिया है तो बच्चे बहुत सारे बच्चे वेट वजन ज़्यादा रहेगा, तब वो एक रीजन स्लीप एपनिया आने वास्ते मैं वो आपको फर्स्ट पार्ट वीडियो में बोलिया हूँ। तब ऐसे बच्चों को वेट रिडक्शन करते ही उनका स्लीप एपनिया नियर नॉर्मल आने का चांसेस है। तब क्या करना, उनका वेट कम करना, तो उनका खादगी कम कर को मॉडिफाई करना, उनको खादगी कम करना होने मॉडिफाई करना, फैटी फूड ज़्यादा खाते रहेंगे। तो फर्स्ट एक अच्छा डाइटिशियन को मिलको उन्होंने तुमना weight losing diet chart out करके देंगे। फर्स्ट जो मैं बाहर का जो जंक फूड भी खड़ाना, ऑयली डीप फ्राइड फूड्स पर खड़ाना, पेप्सी कोला वो पर ज़्यादा पीती वो पर खड़ा को, ऑलमोस्ट नियर वेजिटेरियन, हफ्ते में एक बार नॉन वेज खा सकते हैं, वो भी क्वांटिटी कंट्रोल रहेगा। वो डाइटिशियन बोले से मैं कर तो तुम्हारा वेट रिडक्शन जल्दी फास्ट को रिड्यूस होगा। वो उसका साथ साथ में डेली सुबह को भी रात को भी normal exercises, walking exercise, exercises करना। वो एक्सरसाइज का साथ योगा एक्सरसाइज भी, ब्रीथिंग एक्सरसाइज भी कर तो ये स्लीप अपने को और भी अच्छा। तो आ, बहुत सारे बच्चे हैं जिसमें एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी जा को उनको स्लीप एपनिया है, एडिनॉइड हाइपरट्रॉफी नहीं है, टॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी नहीं है, उनको स्लीप एपनिया है, रात में कब तक मॉडरेट टू सिवियर भी हो सकता। ऐसा बच्चों को जल्दी नॉर्मल कर तो अच्छा। उन वैसे बच्चों को हमें पैप मशीन देंगे। ये पैप मशीन को तो पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मशीन ये। तो स्लीप एपनिया में क्या होता है तो नाक, नाक के पीछे, मुंह, मुंह का पीछे, मतलब टंग, टंग का पीछे और वॉइस बॉक्स के ऊपर, ये खांग, यहाँ कान की एक में तो दो, दो जगह ब्लॉक होता। तब ये मशीन क्या करेगा तो प्रेशर में हवा अंदर छोड़ेगा, प्रेशर में। वो प्रेशर रहने से काम ब्लॉक होता कि वो ब्लॉक खुल जाएगा, खुले तो रूम है तो नॉर्मल है तो ऑक्सीजन उनको ब्रीथ कर सकते हैं। तो फर्स्ट दो तीन रोज को बच्चा जल्दी में एक्सेप्ट करेगा नहीं कि तो ये पिक्चर में देखे सका, ये पिक्चर में देखे सो मैं बैठे हूँ सो को इतना बड़ा मास्क तो ऐसा मास्क के बच्चे मरती जल्दी इन्हें एक्सेप्ट करेंगे नहीं एक्सेप्ट करेंगे नहीं जल्दी में। तब वो एक्सेप्ट करके आने दो तीन रोज़ होगा। एक्सेप्ट करके आगे का तो उनको दो तीन रोज़ का अंदर ही अच्छा मशीन एक रात को चार पाँच घंटा रखना शुरू कर दो दो तीन रोज़ का अंदर ही अच्छा फ़र्क मालूम ये रात में मैं बोले सब कंप्लेंट्स भी, दिन में बोले सब कंप्लेन भी जल्दी जल्दी कम हो जाएगा। पैप मशीन बहुत इफेक्टिव ये चार रकम का मशीन है। सी पैप ये C PAP continuous PAP machine है ऑटो पैप मशीन है बाई लेवल पैप मशीन है। तुम्हारा ENT नहीं तो पल्मोनोलॉजिस्ट तुम्हारा बोलेंगे, तुम ना कौन सा मशीन सूट होता बोलेंगे। अब ये क्या सर्जरी कर तो अच्छा होगा। तो तुम्हारा कौन सा जगह क्या ब्लॉक होता उसका लायक रहेगा तुम्हारा सर्जरी। कॉमनेस्ट रीजन क्या कहता हूँ एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी। तो ऑपरेशन कर को एडिनो टॉन्सिल एडिनॉइड भी टॉन्सिल्स भी निकाल डाल तो बच्चे नियर नॉर्मल हो जाएंगे। ये एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी जा को दूसरा कहती है ऑपरेशन करते हैं क्या पूछा तो उसका लिस्ट ही चाहिए। नाक का हड्डी ज़रा टेढ़ा है तो वो सीधा कर जा। हम तो यूजुअली 18 इयर्स के नीचे है तो बच्चों को हम ये नहीं करेंगे। और बहुत सीवियर है, कंप्लीटली इम्पैक्टेड ब्लॉक्ड है तो लिमिटेड सर्जरी, लिमिटेड सेप्टोप्लास्टी करेंगे। फिर वॉइस बॉक्स के ऊपर है सो एपिग्लोटोप्लास्टी करेंगे। टंग का साइज मैक्रोग्लोसिया ज़्यादा है तो टंग का रिडक्शन करेंगे, रेडियो फ्रिक्वेंसी ने तो कॉबलेटर को करेंगे। आ, कब तो भी एक से ज़्यादा प्रोसीजर होना पड़ेगा बच्चा को। तब टंग का पिच है, जबान का पिच है, ज़रा टिश्यूज है, लूज टिश्यू ज़रा बड़ा होगा तो वो कॉबलेटर में तो रेडियो फ्रिक्वेंसी कम करी जा। फिर ऑर्थोडोंटिक सर्जन को ये फेस में ऐसे bones, maxillary bone, mandibular bone, वो ज़रा पिच जाकर है तो ज़रा सामने एडवांसमेंट कर को उन्होंने ऑर्थोडोंटिक सर्जरी करेंगे। बहुत सारा ऐसा स्लीप एपनिया ऐसे बच्चों को एक सिंगल प्रोसीजर से खड़ेगा नहीं, दो से ज़्यादा कब तक प्रोसीजर करना पड़ेगा। तो जनरली करते सो प्रोसीजर्स ये सब बीच करते सो। तो Nonsurgical प्रोसीजर कर को कैसा नॉर्मल कर को कर जा कर को भी सर्जरी कर को कौन सा कॉमन सर्जरी, दूसरा कौन सा कौन सा सर्जरी कर को मैं तुमना ये वीडियो में बताया हूँ। तो स्लीप एपनिया नहीं तो obstructive sleep apnea का इन चिल्ड्रन का पांच पार्ट वीडियो देखे तो अच्छा तुम ना इसका कंप्लीट एक आइडिया मिलेगा। आदाब।